इस कविता में आगे गोपियां श्री कृष्ण से उनके प्रेम संबंध के बारे में Uddhav से वर्णन करती हैं। वे उदाहरण देते हुए कहती हैं कि पेड़ों की लकड़ी हारिल नामक एक पक्षी के लिए उसके जीवन का आधार होती है। वे अपने बैठने के लिए हमेशा पेड़ों की लकड़ियों पर निर्भर रहते हैं, क्योंकि यह पक्षी कभी भी ज़मीन पर पैर नहीं रखता, इसलिए वे लकड़ी को अपना सहारा मानते हैं। ठीक उसी प्रकार गोपियों ने भी श्री कृष्ण को अपने जीवन का आधार माना है। श्री कृष्ण को याद कर उन्हें सुकून मिलता है। इसके अलावा वे कहती हैं कि हमें जागते हुए, सोते हुए, दिन में, रात में श्री कृष्ण हर वक्त हमारे ख्यालों में होते हैं। वे कहती है कि हमें श्री कृष्ण के प्रेम का रोग लग चुका है। उन्हें श्री कृष्ण द्वारा भेजा गया ज्ञान योग का संदेश सुनकर बहुत ही निराशा हो रही है। यह सुनकर उन्हें बहुत ही बुरा महसूस हो रहा है, इसलिए वे श्री कृष्ण की बात को मानने से इनकार कर रही हैं। गोपियां कहती हैं कि श्री कृष्ण बहुत ही बुद्धिमान है। यह हम समझ रहे हैं कि उन्होंने हमारे साथ चालाकी की है। श्री कृष्ण इस बारे में जानते हैं कि हम सबको उनसे बेहद लगाव है। जब श्री कृष्ण वृंदावन छोड़कर मथुरा चले गए, फिर भी हम सभी उन्हें हमेशा याद करती। यह सब जानते हुए भी श्री कृष्ण ने अपना संदेश Uddhav के द्वारा भेजा। यह सुनकर हमें बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा। गोपियां Uddhav से कहती हैं कि आप हमारे लिए श्री कृष्ण का संदेश लेकर आए और हमने आपसे जिस लहजे में बात की वो बिल्कुल भी उचित नहीं था। वे कहती हैं, Uddhav जी, इसमें आपकी कोई गलती नहीं है। आपने तो केवल श्री कृष्ण की आज्ञा का पालन किया है। आप तो बहुत ही भले इंसान हैं जो लोगों के कल्याण करने में ही आनंद का अनुभव करते हैं। गोपियां कहती हैं कि श्री कृष्ण से दूर रहकर हमें बहुत ही पीड़ा हो रही है। उनका स्मरण कर हमें बहुत ही कष्ट हो रहा है। वे एक उदाहरण देते हुए कहती हैं कि एक राजा की यह ज़िम्मेदारी होती है कि वो प्रजा के हित का हमेशा ख्याल रखे, उन्हें किसी भी प्रकार का कष्ट न पहुँचने दे। ठीक उसी प्रकार श्री कृष्ण को भी इस बात पर विचार करना चाहिए। उन्हें यह ज्ञात है कि हमें उनसे दूर रहकर कष्ट हो रहा है और हम बेहद दुखी हैं। यदि वे यहाँ आए तो हमें भी उन्हें देख सुकून मिलेगा। उन्हें इस बात पर विचार करना चाहिए। आप सभी विद्यार्थियों के लिए यहाँ पर कुछ प्रश्न हैं जिसे आप सभी आपस में चर्चा कीजिए। यदि आपके कोई सवाल है तो आप अपने अध्यापक से पूछ सकते हैं। प्रश्न प्रश्न एक, श्री कृष्ण वृंदावन छोड़कर कहाँ गए थे? प्रश्न दो, श्री कृष्ण के करीबी मित्र का क्या नाम था? प्रश्न तीन, वृंदावन की सभी गोपियाँ किस बात से दुखी और निराश थी?